प्रतिकूल मौसम के कारण फसल के प्रभावित होने से छोटी इलायची का उत्पादन इस वर्ष 35 से 40 प्रतिशत तक घटने की आशंका व्यक्त की जा रही और इसकी तुड़ाई तैयारी भी देर से आरंभ हुई, लेकिन फिर भी उम्मीद के अनुरूप कीमतों में इजाफा नहीं हो सका। त्योहारी मांग लगभग समाप्त हो चुकी है, जबकि नए माल की आपूर्ति बढ़ने लगी है। इसके फलस्वरूप इलायची के दाम में निकट भविष्य में जोरदार उछाल आने की संभावना बहुत कम है, लेकिन भाव नीचे जाने की आशंका भी नहीं है, क्योंकि एक तो आगे शादी विवाह का सीजन है और दूसरे मुस्लिम देशों में रमजान की अच्छी मांग निकलने की उम्मीद की जा रही है। इसके अलावा ग्वाटेमाला की इलायची का भाव तेज हो गया है, जबकि उसकी क्वालिटी भारत की तुलना में कुछ हल्की होती है। ग्वाटेमाला संसार में छोटी इलायची का सबसे बड़ा उत्पादक एवं निर्यातक देश है, जबकि भारत दूसरे नंबर पर रहता है। खाड़ी क्षेत्र के देशों में इलायची के निर्यात के लिए इन दोनों देशों के बीच जोरदार प्रतिस्पर्धा रहती है। अपेक्षाकृत सस्ती होने से ग्वाटेमाला को अपनी इलायची का निर्यात बढ़ाने का अच्छा अवसर मिल जाता है, लेकिन भारतीय इलायची इसमें कुछ पिछड़ जाती है। नीलामी केंद्रों में इलायची की अच्छी आपूर्ति होने लगी है। पिछले दिन अपेक्षित एक नीलामी में चौंसठ टन से कुछ अधिक इलायची की आवक हुई और इसका औसत मूल्य दो हज़ार तीन सौ बाईस रुपये प्रति किलो दर्ज किया गया, जो उससे पूर्व हुई नीलामी के औसत मूल्य दो हज़ार दो सौ उनसठ रुपये प्रति किलो से काफ़ी ऊंचा रहा। जानकारों के मुताबिक कुछ समय तक आपूर्ति का दबाव बरकरार रह सकता है और कीमतों में सीमित उतार चढ़ाव के साथ काफी हद तक स्थिरता रह सकती है। आगामी महीनों के दौरान निर्यात मांग बेहतर होने पर इसके दाम में कुछ तेजी आ सकती है। आगामी महीनों के दौरान निर्यात मांग बेहतर होने पर इसके दाम में कुछ तेजी आ सकती है। केरल में इस बार इलायची की फसल के लिए मौसम अनुकूल नहीं रहा। पहले भीषण गर्मी एवं बारिश की कमी से फसल प्रभावित हुई, जबकि बाद में आंधी वर्षा ने इसे नुकसान पहुंचाए। Bureau report, Market Times TV.